दोस्तो नमस्कार अनुखा ग्यान यूट्यूब चैनल में आपका फिर से स्वागत है दोस्तो आपने दुनिया में कई खुबसूरत महिलाओं को देखा होगा लेकिन भारते खुबसूरत की बात ही कुछ और है भारत में बहुत सी खुबसूरत महिलाओं हैं जो भारते सुन्दरता को परिभासित करती है इसलिए हमने केवल टोप 10 2021 की खुबसूरत महिलाओं को उनकी सुन्दरता लोग प्रियता और केरियर की सफलता के आदार पर सोर्ट लिस्ट करने का फैसला किया है इससे पहले दोस्तों यदि आपने अभी देख हमारे चैनल को सब्सकाइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सकाइब जरूर कर लें और बेल आइकन को जरूर दाबा दें ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकिशन आपको मिलती रहे तो चली दोस्तों शुरू करते हैं दोस्तों बातकते नमबर 10 सोनारी का भधोरिया की सोनारी का भधोरिया मूल लूप से एक भारतिय टीवी फिलिम अभिनेतरी है जिसका जनम 3 दिसंबर 1992 को मुंबई में हुआ था वै भारतिय टीवी सो तुम मेरा साथ देना देवो के देव भादेव और प्रत्वी वल्लव में अपने कारिये के लिए सबसे परसीद है दोस्तों ये भारतिय टीवी अभिनेतरी देवो के देव महादेव में देवी पार्वती के रूप में उनके एसाधर और अभिने के लिए जानी जाती है दोस्तों बातकते नमबर 9 हिमांसु वरत्मान दिनों में खुबसूरत भारत्य महिलाओं में से एक है वह एक 28 वर्चे पंजाबी अमनेतरी मोडल गाएका है वह दिखने में बेहदी खुबसूरत है हाड़ी संदू द्वारे लोग पर ये पंजाबी गीर सोच की विजहस्ता के बाद हिमांसु खुराना सुर्क जो में आ गई है उनका मोडलिंग केरियर उजवल है और उन्होंने मिस लुध्याना परत्योगता भी जीती है उनका सुन्दा चेरा भूरे बाल भूरी हरी आकरशक आके उनके रूप को हमेशा ही आकरशक बनाती है अब पूरे भारत में लोग उनके दिवाने हैं दोस्तों बात करते नमबर एक काजल अगरवाल की काजल अगरवाल खुबसूरत और सबसे लोगप्रियत तमिल अभी नेत्रियों में से एक है जो जायदातर तमिल और तेलकु फिल्मों में काम करती है वेकई हुआ सात्यों की पसंदीद आया और लोग उनकी सुन्दरता और क्यूट फिल्मों में अभिने किया है दोस्तों हाली में उन्होंने 30 अक्टूबर 2020 को उद्धमी तकनी की पेसेवर गोतम किछलू से साधी किया है काजल अगरवाल अपनी घहरी भूरी आखो और प्यारी मुस्कान के साथ 5 फूट 5 इंच लंबी है जो हमेसा लोगों को अपनी ओर आ खाय देती है इसके अलावानोंने कुछ वोलिवुड फिल्मों में भी काम किया है जैसे हिम्मत वाला मरो रंजन आदी दोस्तों तमना भारतिया दूद्य सुन्दता के रूप में लोगप्री है जिसका जनम 20 दिसंबर 1999 को मुंबई भारत में हुआ था वैकाम उमर में आगरी का घाट के भी मोजूता दोर में भारत की खूबसूरत महिलाओं में से एक है वह एक लोगप्रिये भारतिया फिल्म अबनेत्री है जो अपनी खूबसूरत आखो और परफेक्ट फिगर के लिए जानी जाती है वह पहले से ही पंजाबी हिंदी मराठी जैसी विभीन फासाओं की फिल्मों में काम कर चुकी है दोस्तो चकदे इंडिया में उन्हें प्रीती सपरवाल की भूमिका मिली और अपनी अदबुत उपस्तिती और भूमिका से सुरक्यों में आई वरतमान में वया अनुभवी पूर क्रिकेटर जहीर खान की पतनी है और भारते क्रिक की सबसे खूबसूरत महिलाओं में से एक है वे पहले से यूज्वल फेशन मोडल और पेशा रखने वाले भारते फिल्म उध्योग में नहीं है कीती खरबंदा बहुत अच्छी दिखने वाली अबनेत्री है और वे पहले से तेल्गू और कन्नर्ट फिल्म उध्योग में क 2021 में जंग है मिल गई है दोस्तु बात कते नमबर चार उर्वसी रोतेला की उर्वसी रोतेला ना केवल सबसे होट भात्य महिला मोडल में से एक है बलकि भारत की सबसे खूबसूरत महिलाओं में से एक है दोस्तु संसानी खेज उर्वसी रोतेला को योजो हनी सिंग लाव फूर्वसी ज्यादा तर अपना समय खुद को फिट रखने के लिए जिम में बिताती है और हमेशा अपनी बोड़ी का ख्याल लगती है दोस्तों उन्हों अपनी सुन्दरता के लिए मिस्टीन इंडिया 2009, मिस्टूरिजम कीन आफदाईयर 2011, मिस्टीवा 2015 और भी बहुत सारे पुरुषकार जीते हैं दोस्तों बात करते हैं नमबर थार्ड डिपीका पादुकोन की डिपीका पादुकोन अब तक की परसित और खुबसूरत भारते महिलाओं में से एक है उनका जनम 5 जनवरी 1986 को कोपेन हेगन देनमार्क में हुआ था वह आप बोलिवोड की खुबसूरत अभिनेत्रों में से एक है इसके अलावा वह सबसे अधिक भुकतांत बाने वाली बोलिवोड हस्तियों में भी सामिल है दोस्तों डिपीका खुबसूरत बालो वाली कलंबी महिला है उनके पास एक ऐसाधर परफेक्ट फिगर है उनका एक एदित्य वक्तित भी है वह हमेशा मेला सेसकती करण सामाज की मुद्धों के बारे में चर्चा में रहती है दोस्तों मोडलिंग और फिलिम केरियर में प्रिविस करने से पहले दिपी का एक टैनिस खिलाडी भी थी और होलिवुड फिलिम टिरपर एक्स रिटरन ओफ दा जेंडर केज में भी उन्होंने काम किया है दोस्तों बात कते नमबर टू प्रियंका चोपड़ा की प्रियंका चोपड़ा भारत में भारतिया खुबसूरत महिलाओं की सूची में दूसरे स्थान पर आती है इस दिगज अभीनेत्री का जनम एक जुलाई 1982 को जमसितपूल भारत में हुआ था वे अपने अद्बुत अभीने कोसल और सुन्दाता के लिए दुनिया भर में परसीद है बोलिवुड की ही नहीं प्रियंका होलिवुड इंडस्ट्री में भी काफी मसूर है अपने काम के परतियात मिस्वास के साथ 1.79 मीटर की उचाई उन्हें हमें सही खास बनाती है साल 2000 में मैं विस्वर्ट का खिताब भी जीच चुकी है इसके बाद उन्होंने खुद को एक सफल अभिनेत्री के रूप में इस्ताफित करने के लिए बोलिवुड में परवेस किया और अब वह मुझूद्य समय की सबसे अमीर बोलिवुड अभिनेत्रों में से एक है दोस्तो बात कते नंबर वन ऐशवरी राय बच्चन की ऐशवरी राय बच्चन भारत की सबसे खुबसूर्द महिला है जो अपने खुबसूर्द अभिनेय और फैशन कोसल के लिए लोग परिया है इस खुबसूरत महिला का जनम एक नॉवंबर 1973 को मैंगलोर भारत में हुआ था दोस्तो इसमें कोई शक नहीं है कि एश्वरी राय एक सबसे खुबसूरत महिला है जो कई माइनों में खुबसूरत दिखने में सपल रही है 1994 में एश्वरीया ने मिश्वर्ट पत्योगता जीती फिर उन्होंने खुद को भारत की सबसे आकरशक और परभावशाली महिला अभी नित्रों में स्थापित किया दोस्तों आकरशक नीली आखो वाली 1.7 मीटर उचाई वाली एश्वरीया हमेशा कई लोगों का दिल जीत लेती है कुल मिलाकर वह 2021 की टोप 10 खुबसूरत महिलाओं की इस सूची में सबसे उपर है दोस्तों उमीद है कि आपको यह वीडियो और इसमें दीग़े जानकारी दोनों ही पसंद आई होगी पसंद आई ये तो इसे लाइक और जादा से जादा दूस्तों को भी शेयर करें मिलते हैं एक और नई एपिसोड में तब तक के लिए नमस्कार जै हिंग जै भारत